अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ gajrela की recipe. ये सर्दियों का स्पेशल recipe है और हर घर में बनता है, बहुत ही creamy बनता है। आप एक बार ट्राई करेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हमें इसके लिए क्या-क्या चाहिए देख लेते हैं। हमने एक पतीला लिया है, पतीला हमने बड़ा लिया है। इसमें हम एक छोटा कप पानी डालेंगे ताकि दूध तले में ना लगे। इसमें हम डेढ़ लीटर फुल फैट दूध डालेंगे। जब तक हमारा दूध गर्म हो रहा है हम gajar को भून लेते हैं। इसके लिए हमने एक पतीला लिया है, एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। घी गर्म होने के बाद 300 ग्राम कद्दूकस किया हुआ gajar डालेंगे। gajar को हम हल्का सा भून लेंगे। ये देखिए gajar का कलर चेंज हो गया है और दूध भी उबल रहा है। अब हम दूध में gajar डालेंगे। आप gajar को भुने बगैर भी दूध में ऐड कर सकते हैं। भूनने से दूध फटने का डर कम हो जाता है। एक कप चावल डालेंगे। चावल को हमने भिगो कर रख दिया था, इसका पानी हमने निकाल लिया है। अब हम gajar और चावल के गलने तक पका लेंगे। ये देखिए gajar और चावल पक गया है। अब हम इसमें शक्कर डालेंगे। mitha आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और शक्कर आप चावल के पकने के बाद ही डालें। अगर आप चावल के पकने से पहले शक्कर डालेंगे तो चावल को पकने में टाइम लगता है। अब हम इसको चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और gajrela गाढ़ा भी हो गया है। इसमें हम ड्राई फ्रूट डालेंगे। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है आप ऐड कर सकते हैं। हमने काजू, बादाम और किशमिश लिया है। और अच्छी खुशबू आने के लिए एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा gajrela तैयार है। इसको और creamy बनाने के लिए आप मिल्क पाउडर और मावा डाल सकते हैं। हमारे पास 50 से 60 ग्राम के आसपास मावा है। हम थोड़ा मावा डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप बगैर मावा और मिल्क पाउडर के बना सकते हैं। ये इसके बिना भी बहुत testy लगता है और हमारा gajrela तैयार है। सर्दी का मौसम चल रहा है तो gajar बहुत फ्रेश मिलता है मार्केट में।
आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में बस और कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। और कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको gajrela कैसा लगा। हमारे घर में सबको बहुत पसंद आता है। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे चैनल indian zaika को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।